ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं देश का नंबर वन डिबेट शो सीधा सवाल, और सीधा सवाल में आज हमारे तमाम सवाल हैं जो आपके अब TV स्क्रीन पर हैं। पहला सवाल है, क्या अखिलेश का अमर विरोध सही है? क्या वाकई में अखिलेश दागियों के खिलाफ हैं? क्यों अपने पिता के खिलाफ खड़े हुए हैं अखिलेश यादव? क्यों अखिलेश समाजवादी पार्टी से अलग होकर चुनाव नहीं लड़ना चाहते? क्यों अखिलेश को लगता है कि वो गठबंधन से जीत जाएंगे? क्या सिर्फ विधायकों का समर्थन मिलने से समाजवादी पार्टी अखिलेश की हो गई? ये तमाम सवाल हैं जिनका जवाब आज समाचार टुडे जानने की कोशिश कर रहा है। सीधा सवाल में हमारे साथ दो मेहमान मौजूद हैं, congress से राकेश पुंडीर साहब और समाजवादी पार्टी से मोहम्मद वसी अंसारी साहब। congress के पास लौटूंगा मैं। पुंडीर साहब, आपसे जानना चाहूंगा, आप लोगों ने समाजवादी पार्टी को समर्थन भी दिया, समाजवादी पार्टी ने आपको केंद्र में भी समर्थन दिया, तो बुंदेलखंड की जो आज बदहाली है, आज बुंदेलखंड बदहाल है, ना वहां तालाब है, ना वहां किसानों को कोई सुविधाएं हैं। सड़कों की बातें करें तो सड़कों में इतने गड्ढे हैं कि कहते हैं सड़क नहीं दिखाई देती, गड्ढे ज्यादा दिखाई देते हैं।
chaturvedi जी, इतना बड़ा प्रदेश है UTTAR PRADESH, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एरिया भी है, काम बहुत किए हैं अखिलेश जी ने, मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है, क्योंकि मैं आपको पीछे ले जाऊं थोड़ा सा।
जी। जी। नहीं, मुझे ऐसा लगता है आप congress के नहीं समाजवादी पार्टी के ही प्रवक्ता हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं वही बताना चाह रहा आपको, samajwadi का प्रवक्ता तो हूँ, congress का ही प्रदेश सचिव हूँ, लेकिन मैं बताऊं आपको, जब कभी इंदिरा गांधी जी की कैबिनेट में, सॉरी, इंदिरा गांधी जी जब प्रधानमंत्री थी, अटल बिहारी वाजपेयी बैठते थे वहाँ पे, शायद विपक्ष में थे, तो उन्होंने भी ये कहा था कि इंदिरा जी दुर्गा का अवतार है, इंदिरा जी ने इतने काम किए हैं, इंदिरा जी फलाना है।
जी। जी जी। जी। जी।
तो मेरे ख्याल से जिसने काम किया है, जो काम कर रहा है, उसके कहने में कोई बुराई नहीं है, मैं बुराई नहीं समझता।
जी।
अखिलेश जी ने बहुत कार्य किए हैं, बहुत कार्य है, इतने मुझे तो ये लग रहा है अगर यही रहा जनता अखिलेश जी को दोबारा भी चाह रही है, गठबंधन हो गया तो और ज्यादा सीटों से जीत पाऊंगे।
नहीं, दुर्भाग्य की बात यह है कि आप लोग जीतने, जीतना आप लोग तय कर लेते हैं, गठबंधन की भी आप तय कर लेते हैं, मिलजुल कर सरकार बना लेंगे, यहाँ सहयोग दे देंगे, वहां सहयोग दे देंगे, लेकिन कोई भी पार्टी ये तय नहीं कर पाई इन साठ सालों में जब से देश आजाद हुआ है कि भाई प्रदेश का भी विकास करना है, जनता को भी बहुत कुछ चाहिए। अगर गरीबी के आंकड़ों की बात करें, सांप्रदायिकता फैलने की बात करें, तो UTTAR PRADESH में लगातार ऐसा होता आया है। इस तरफ किसी भी सरकार ने ध्यान नहीं दिया। वसी अंसारी साहब, आपके पास आऊंगा मैं, आपसे ये जानना चाहूंगा, अखिलेश यादव क्यों अपने पिताजी से लड़ रहे हैं? क्यों वो अलग पार्टी का चुनाव चिन्ह लेकर अब तक चुनाव में मैदान में क्यों नहीं उतरे? क्यों उन्होंने चार सौ तीन सीटों पर अपने कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं किए?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जो अब जो थोड़ा बहुत बातचीत चल रही है माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम सिंह जी के साथ, वो एक ये कह ले कि एक जनरेशन गैप, मैं इसको कहना चाहूँगा, एक जनरेशन गैप है और वो हर परिवार में रहता है, हर समाज में रहता है और प्रदेश के हर ज़िले में रहता है।
जी। जी। जी।
जो न्यू एज के हमारे किसी भी फील्ड में हो, चाहे राजनीतिक फील्ड में हो, किसी भी प्रोफेशन में हो, तो जनरेशन गैप कुछ हावी रहता है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी में बहुत ऊर्जावान हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं और नई नई चीज़ें प्रदेश में वो लाए भी हैं और लाना चाहते हैं। तो शायद उनको कहीं ना कहीं आभास ऐसा हो रहा है कि अगर मैं दोबारा से मुख्यमंत्री बनता हूं और वो बनेंगे कि बहुत ज़्यादा मैं विकास कर पाऊंगा। नेताजी
तो विकास नहीं, नहीं विकास आप कर पाएंगे, दोबारा से मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन क्या उस पिता से लड़कर आप मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं जिसने पांच साल पहले अपनी सत्ता आपको सौंप दी थी? क्या उस पिता से आप दो दो हाथ करना चाहते हैं जिसने अपनी सारी चीजें आपको सौंप दी थी? उस दौरान वो चाहते थे किसी और को भी मुख्यमंत्री बना सकते थे। अगर मैं वसी अंसारी साहब, अगर मैं वीडियो की बात करूं तो एक वीडियो भी कुछ दिन पहले सामने आया था जिसमें अखिलेश यादव अपने पिता के साथ हाथापाई सी करते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनका माइक छीनते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्या ये संस्कार एक बेटे को सही लगते हैं? क्या एक नेता को जिससे नेता बनाया गया उसने अपने बड़े नेता को कह, कह सकते हैं मार्गदर्शक नेता के साथ बदतमीजी की, क्या शोभा देता है?
नहीं, ऐसी बात नहीं है कि वो माइक छीन रहे थे, वो माइक हाथ कुछ राय लग गया था और माननीय मुख्यमंत्री जी उस माइक को संभालने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें MEDIA ने ये कहा कि मुख्यमंत्री से माइक छीना गया।
नहीं, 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 नहीं बस
जहां तक पिता पुत्र की लड़ाई की बात है, मैं उस पर ज़रूर कहना चाहूँगा कि पिता पुत्र की कोई लड़ाई नहीं है। एक बच्चा अपने फादर से किसी चीज़ के लिए अगर जिद करता है, वो हर एक परिवार में होता है, शायद वही जिद अपने पिता से कर रहे हैं।
नहीं, बच्चे को पिछली बार जिद करने की जरूरत थोड़ी पड़ी थी जब समाजवादी पार्टी जीती थी, तब तो पिता ने खुद ही सबको सौंप दिया था, तो अब की बार क्यों बेटा लड़ रहा है इस सबके लिए? क्या सत्ता का मोह नहीं है ये?
नहीं, बिल्कुल सत्ता का मोह नहीं है। मैं पहले भी आपको बताया है कि ये जनरेशन गैप है, वो कहीं ना कहीं और कुछ ज़्यादा करना चाहते हैं। उनको शायद ऐसा आभास हो रहा है कि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष नेताजी के साथ जो कुछ लोग लगे हुए हैं उनको मुख्यमंत्री बनाना नहीं चाहते, शायद इस वजह से वो थोड़ा सा जो विवाद थोड़ा बहुत है उसको अपना पक्ष रख रहे हैं नेताजी के सामने।
नहीं, कह सकते हैं कि राजनीति का स्तर ऐसा ही होता है, राजनीति इसी तरीके की होती है, ना पिता पर कोई भरोसा कर सकता है ना ही कोई पुत्र पर भरोसा कर सकता है। तभी आज समाजवादी पार्टी इस दोराहे पर खड़ी है जहां पिता और पुत्र दो अलग खेमों में बढ़ चुके हैं। उन दोनों को यह समझ नहीं आ रहा है कि वो आखिरकार कर क्या रहे हैं, UTTAR PRADEsh की जनता के सामने कौन सा कौन सा उदाहरण पेश कर रहे हैं। पुंडीर साहब, आपसे जानना चाहूंगा, आप ये बताइए, क्या सिर्फ विधायकों का समर्थन मिलने से जो अखिलेश यादव हैं, समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव की हो गई, वो मुलायम सिंह यादव कुछ भी नहीं जिन्होंने इतने सालों तक समाजवादी पार्टी को सींचा?
chaturvedi जी, मेरे, मेरे ख्याल से मेरे से तो आप मेरी पार्टी संबंधित ही कुछ पूछे जाए तो अच्छा रहेगा।
नहीं, पार्टी की बात नहीं, मैं एक कॉमन सी बात कर रहा हूं कि आपने बहुत सालों तक एक बाग उगाया, आपने बाग में पेड़ पौधे उगाए, आपने सब कुछ किया, और उसके बाद मैं आऊं और मैं कहूं जी नहीं ये तो मेरा है बाग। मैं आपके साथ एक आध साल रहा और मैंने कहा बाग मेरा है अभी ये। अब ये बताइए, क्या वो बाग मेरा हो गया वाकई में?
नहीं, बाग तो जब कोई चलो माली है, कोई बाग की तैयार किया, लेकिन बाग को तैयार करने वाला जब माली है और माली ये भी हो सकता है अपना उत्तराधिकारी को दे दे, भाई तू तैयार कर भी जा।
यहाँ उत्तराधिकारी को कोई दे नहीं रहा है ना, यहाँ तो लड़ाई चल रही है।
नहीं चलो मैं फिर वही लौट के आऊंगा, वो अपना उनका घरेलू मामला है, उनकी पार्टी का मामला।
दिक्कत यह है ना कि आप लोग गठबंधन वाले लोग हैं, इसलिए आप विरोध नहीं कर सकते। कहीं आपको लगता है कि आपने यहाँ TV पर बैठकर विरोध कर दिया तो कहीं जो गठबंधन है एक दो सीटें मिलनी वो भी नहीं मिल पाएंगी।
मैं उनका फेवर भी नहीं कर रहा, मैं तो आपको एक जो बात है वो बता रहा हूँ। उनका अपना व्यक्तिगत मामला है, अपनी पार्टी का मामला है, अपना घरेलू मामला है।
नहीं, पार्टी के मामले को आप एक तरफ रख दीजिए पुंडीर साहब, पार्टी के मामले को एक तरफ रख दीजिए। मैंने ये कहा कि आज सत्ता मेरी है और मैंने आज आपको सौंप दी समाजवादी पार्टी, तो क्या कल के दिन वो आपकी हो जाएगी?
नहीं, अगर मैं अच्छा काम करूंगा तो बिल्कुल हो जाएगी। मैं, मुझे जब मैं अच्छा बढ़ा रहा, अच्छा काम कर रहा, तो इसमें कोई दिक्कत थोड़ी है।
मतलब आज अगर मुझे समर्थन मिलता है तो आपकी कुछ सालों की मेहनत सब बेकार है। आज अगर समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव की हो जाती है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
ये तो जनता है, जनता अगर अखिलेश जी को चाह रही है तो समाजवादी पार्टी अगर उनकी हो जाएगी तो नेताजी को भी अपना कोई बात नहीं है, नेताजी को संरक्षक तो बनाई दिया।
वही सवाल आपसे है वसी अंसारी साहब, आपसे भी यही सवाल पूछना चाहूंगा, क्या आ, कुछ विधायकों के समर्थन से अखिलेश यादव की हो गई समाजवादी पार्टी?
नहीं देखिए, अब तो चुनाव आचार संहिता लागू हो गई है। दूसरे जो कार्यकाल पूरा पाँच वर्ष का रहा है, सभी विधायकों ने, मंत्रियों ने मुख्यमंत्री जी को और नेताजी को पूरा सहयोग किया है सरकार चलाने में, संगठन चलाने में। दूसरी अब आचार संहिता लागू हो गई है और अब हम लोग चुनाव में जाने, जाना जा रहे हैं। दो हज़ार सत्रह की विधानसभा में प्रवेश कर रहे हैं। चुनाव अच्छा लड़ा जाएगा, विधायक आएंगे और सरकार समाजवादी पार्टी।
समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी ये आप दावा कर रहे हैं, लेकिन दावे फिलहाल आपके सही साबित होते नजर नहीं आ रहे हैं, क्योंकि लड़ाई इस वक्त समाजवादी कुनबे में लगातार चल रही है और इन सारे सवालों का जवाब जनता जानना चाहती है। एक अहम सवाल और वसी साहब आपसे पूछना चाहूंगा, आप लोग कहते हैं कि अखिलेश यादव ने बहुत विकास किया है, विकास का ढिंडोरा आप लोग पीटते हैं, लेकिन ये बताइए, अखिलेश यादव बार बार गठबंधन की बात कह चुके हैं, बार बार कहते हैं कि हम गठबंधन करेंगे तो इतनी सीटें ले आएंगे, गठबंधन इससे ऐसे हो जाएगा तो इतनी सीटें ले आएंगी। क्या अखिलेश यादव को अपने काम पर भरोसा नहीं है, जिससे काम के गुणगान जगह जगह हो रहे हैं, सरकारी तरीके से प्रचार भी किया जा रहा है?
देखिए, जहां तक गठबंधन की बात है और प्रदेश की राजनीति, हमारे UTTAR PRADEsh खासतौर से पश्चिमी UTTAR PRADEsh की राजनीति के बारे में मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ की राजनीति बहुत ही टिपिकल है और जो सांप्रदायिक ताकतें हैं उनको रोकने के लिए अगर एक मिजाज के लोग, एक हम ख्याल के लोग गठबंधन के रूप में लड़ना चाहते हैं, अच्छा काम करना चाहते हैं मिलजुल कर, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। दूसरे कि अगर ये गठबंधन, जैसे आप बता रहे हैं कि गठबंधन होने जा रहा है, तो इसे मैं अच्छा समझूंगा, प्रदेश की जनता के लिए अच्छा।
नहीं नहीं, हम हम सिर्फ कयास लगा सकते हैं कि गठबंधन हो सकता है या होने जा रहा है, क्योंकि हमने जगह जगह देखा है कि शीला दीक्षित भी कह चुकी हैं अगर ऐसा होता है तो मैं ऐसा कर दूंगी। congress की तरफ से भी कई बार बात आ चुकी है, अखिलेश यादव भी कह चुके हैं, इसलिए हम सिर्फ कयास लगा सकते हैं, लेकिन बात यहाँ पर जनता की हम लोग कर, कर रहे हैं। वसी साहब
जी, गठबंधन के लिए तो ये है कि गठबंधन होता है तो अच्छा है, जनता का ही विकास होगा और इसमें सांप्रदायिक जो शक्तियां हैं उनको रोकना जरूरी है, जो माहौल खराब कर रही हैं पश्चिमी UTTAR PRADEsh का खासतौर से, और खासतौर से जनपद मुजफ्फरनगर का। आप समझ लें, दो जो एमपीज के चुनाव हुए थे 2013 में, जो यहाँ घटना घटित हुई, उसी के लिए भाजपा पूरे केंद्र सरकार में आई, इसी का लाभ वो प्रदेश में उठाना चाहते हैं और सांप्रदायिक ताकतों को रोकने के लिए अगर महागठबंधन होने जा रहा है, ये एक बहुत अच्छे संकेत हैं, जनता के लिए अच्छे संकेत हैं और खुशहाली के लिए अच्छे संकेत
नहीं, आपको वसी साहब, आपको लगता है कि अगर congress और समाजवादी पार्टी का गठबंधन हो जाएगा तो UTTAR PRADEsh में ज़्यादा विकास होगा?
हैं। देखिए, जहां तक congress और समाजवादी का बात है, ये सभी और दल जितने हैं, केवल congress और समाजवादी ही नहीं, अन्य दल भी समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन करके प्रदेश में खुशहाली लाना चाहते हैं, उसके विकास के लिए काम करना चाहते हैं। जो UTTAR PRADEsh पिछड़ गया है उसको पहली पंक्ति में विकास में लाना चाहते हैं।
नहीं, ऐसा लग रहा है कि आप सभी लोग भाजपा से इतना ज़्यादा घबराए हुए हैं कि सबको एक साथ इकट्ठा होना पड़ रहा है भाजपा से अकेले लड़ने के लिए। क्या इतनी बड़ी पार्टी हो गई है भाजपा?
नहीं, देखिए, जहां तक हम डरे हुए नहीं हैं, बिल्कुल हम आत्मनिर्भर हैं, हमारी सरकार दोबारा से आ रही है। साथ साथ आप ये कह रहे हैं कि हम डर रहे हैं भाजपा से, बिल्कुल नहीं डर रहे हैं। केवल अगर सब लोग मिलकर, अलग अलग समाज के लोग अगर मिलकर कोई किसी के लिए अच्छा सोचने की बात सोच रहे हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है। इसमें प्रदेश की जनता का भला होगा, विकास होगा और जितना हुआ है उससे दुगना विकास होने की उम्मीद है।
चलिए एक आखिरी सवाल आपके आपके पास आऊँगा पुंडीर साहब, आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूँगा। आप अभी वसी अंसारी साहब कह रहे थे कि congress और समाजवादी पार्टी का गठबंधन होगा तो प्रदेश में बहुत अच्छा विकास होगा और तेज़ी से विकास होगा। सवाल ये है कि congress 10 साल तक केंद्र की सत्ता में थी और UTTAR PRADEsh में समाजवादी पार्टी की सरकार थी और उससे पहले बसपा की भी सरकार थी। क्या इन 10 सालों में, मैं सिर्फ congress के कार्यकाल की बात करूंगा, क्या इन 10 सालों में UTTAR PRADEsh को वो सब कुछ नहीं मिल सकता था जिसकी उम्मीद UTTAR PRADEsh को थी?
नहीं, UTTAR PRADEsh को जब हमारी गवर्नमेंट थी केंद्र में दस साल तक रही तो बहुत कुछ दिया, पैकेज के तौर पर भी दिया, काम कराए, बहुत कुछ कराया, यूपी गवर्नमेंट को दिया। तो वो कहाँ हम हम लोग कहाँ पीछे रहे, हमने तो तब भी दिया और करते रहे जितना भी हमारा।
आपने भी दिया और समाजवादी पार्टी ने भी दिया, बसपा ने भी दिया और जनता वो सारा पैसा खा गई। कहने का मतलब ये होता है समाज तमाम पार्टियों का।
नहीं, जनता का कहाँ इतना विकास होया यूपी के अंदर, जनता कहाँ, जनता का पैसा कहाँ खा लिया, किस गवर्नमेंट ने खा लिया?
जनता खा गई, आप ये कहना चाहते हैं गवर्नमेंट ने नहीं खाया, जनता खा गई।
नहीं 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 नहीं, जनता विकास दिख रहा है।
छत्तीस सौ करोड़ रुपए आते हैं, congress भेजती है, कहाँ चले जाते हैं वो?
chaturvedi जी, इतना विकास यूपी के अंदर के भारत के अंदर इतना हुआ है। आकाश जो मोदी bjp के जो प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि वे अपने को bjp का ही प्रधानमंत्री कहते हैं, देश का प्रधानमंत्री तो अपने को कलवा नहीं रहे वे, क्योंकि हर जगह अपनी बात bjp की बात करते हैं। तो आज वे जहां भी जितने फीते काट रहे, जितने उद्घाटन कर रहे, वे सब congress की देन है। जितने भी अपना अपना एक प्रोजेक्ट बता दो जो तैयार किया हो, जितने भी हैं वे उनके फीते काट रहे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए। तो जिस सवाल को जानने के लिए आज समाचार टुडे बैठा था, मेहमानों को बुलाया गया था, सवाल ये था कि आखिरकार समाजवादी पार्टी में जो कलह चल रही है ये कब तक चलेगी, कब तक समाजवाद का चोला ओढ़े एक परिवार देश की जनता के साथ, प्रदेश की जनता के साथ खेलता रहेगा, आखिरकार इस साइकिल की लड़ाई कब जाकर खत्म होगी? इसका सटीक जवाब हमें आज नहीं मिल पाया, लेकिन अब देश की जनता और प्रदेश की जनता को तय करना है कि वाकई में इसका सटीक जवाब है क्या। congress आज हमारे साथ थी, समाजवादी पार्टी आज हमारे साथ थी और दोनों ने ही समाजवादी पार्टी की कलह को एक परिवार की कलह बताया और अंदरूनी कलह बताया और कहा कि जल्दी सुलझ भी जाएगी, लेकिन ऐसे हालातों में ये लड़ाई सुलझती हुई नहीं दिखाई दे रही है। फिलहाल आज सीधा सवाल में मेरे साथ इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे सीधा सवाल में और चुभते सवाल लेकर। आप देखते रहिए समाचार टुडे।